स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो Future Friday में। आज हम लोग बात करेंगे थोड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में, यानी कि Three Body Problem का शो का भी रिव्यू करेंगे और ओवरऑल कॉन्सेप्ट को भी समझेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो ये Media क्या है? ये Media जो है, है कंप्लीट ट्रिलॉजी है। ये समझना बहुत ज़रूरी, एक ट्रिलॉजी बनाई गई थी, उसका रिमेम्बरेंस ऑफ अर्थ्स पास्ट, उस ट्रिलॉजी में तीन बुक है, the Three Body Problem, the Dark Forest and that's end. ये तीनों बुक को एक सेट कहा जाता है, वो सेट का नाम है रिमेम्बरेंस ऑफ अर्थ्स पास्ट। और ये समझ लीजिए इसका जो फर्स्ट नॉवल था वही है Three Body Problem. और ये 2008 में पहला, मतलब पहला नॉवल 2008 में रिलीज किया, मतलब कि बहुत पुराना नहीं है, काफ़ी नया है। और लिंग शुंग, अ, यानी ये इन, इन्होंने ही इसको लिखा है, चाइनीज़ science फिक्शन होता है। ये थोड़ा रेयर है कि ये वेस्टर्न नहीं है, ये चाइनीज़ है। ये बहुत रेयर है कि, अ, मतलब कि चाइनीज़ science फिक्शन राइटर्स को मौका मिले कि उनका प्रोडक्ट को लेके मतलब एक ग्लोबल ऑडियंस को सेल किया जाए। तो ये काफ़ी रेयर है इस मामले में। जैसे आप लोग वॉन्डरिंग अर्थ का देखे होंगे, बीच में हल्ला हुआ था, इन्हीं का लिखा हुआ है। तो मतलब थोड़ा डिफरेंट पर्सपेक्टिव जो है वो आपको देखने को मिलेगा। और Three Body Problem जो है Netflix इसे बनाया है और, अ, ये समझिए डेनी वाइजॉफ और बी डी वाइस, ये दोनों ने बनाया। हाँ, ये वही लोग हैं जो गेम ऑफ थ्रोन्स वाले हैं। आप लोग सुनोगे कि गेम ऑफ थ्रोन्स जब चल रहा था तो Netflix इन्हें, अ, प्रोजेक्ट के लिए लिया था, प्रोजेक्ट यही था। अब रहा बात कि काफ़ी लोग कहेंगे गेम ऑफ थ्रोन्स तो बहुत कचरा हो गया था एंड में, वो बात एकदम सच है। लेकिन ये बात भी सच है कि गेम ऑफ थ्रोन्स के पास जब सोर्स मटेरियल था, यानी कि इनके पास बम बम नॉवल लिखा हुआ था, उस नॉवल से निचोड़ के शो बनाने में इन्होंने गर्दा उड़ा दिया। बस गड़बड़ ये हो गया, गन्ने का जूस आप जब निकालते हो बहुत बढ़िया लगता है, लेकिन वो जूस का जूस निकालोगे तो वो कड़वा हो जाता है। तो गड़बड़ वही हुआ था कि जब तक इनके पास नॉवल का मटेरियल था वो उसको निचोड़ पा रहे थे, एसेंस निकाल पा रहे थे, बढ़िया स्वादिष्ट बन रहा था। जहाँ ये नॉवेल्स खत्म हो गए और ऑथर लॉल हो गया कि भैया हम खत्म करेंगे, तो वो उनके पास सिर्फ स्टेटमेंट देने लगा, स्टेटमेंट, तो उनके पास निचोड़ने के लिए कुछ बचा ही नहीं, एसेंस उनको सीधे मिलने लगा। अब एसेंस को निचोड़ के शो कैसे बनाएं, तो वो शो इसीलिए एकदम डम हो गया था। तो इनका गलती है ये, मतलब किसी भी और राइटर को हायर कर लेते, थोड़ा सा फिल आउट करते, वो नहीं किए, वो थोड़ा अपना में ही बह गए थे। आ, लेकिन जब तक सोर्स था तब तक गेम ऑफ थ्रोन्स टॉप क्वालिटी चल रहा था, कोई डिस्कशन नहीं है। तो यहाँ पे उनका सबसे बड़ा बेनिफिट है कि ये पूरा कंप्लीट हो चुका है, इनके पास सोर्स है, मतलब पूरा निचोड़ सकते हैं बिना टेंशन के। तो ये इनका मतलब इसीलिए इनको दिया गया है। और ये, अ, समझिए मार्च 2024 में, यानी इसी साल ये, अ, Netflix पे आ गया है। एक सीज़न में 8 episode है और इसको चाइना में भी टीवी शो बनाया गया है, लेकिन चाइना में चाइनीज़ है तो सेंसर कर दिए। अ, तो मतलब बहुत सारा, अ, मतलब चाइना का जो पास्ट है, और मतलब समझिए इंडिया की आज़ादी के बाद वाला जो पीरियड है वो बहुत ज़्यादा घातक था, तो वो चाइनीज़ थोड़े दिखाएंगे, तो भले चाइनीज़ ऑथर लिख रहा है, तो ये आपको Netflix वाले में मिलेगा, उनके में नहीं मिलेगा। तो उन्होंने लिखा वो, लेकिन वो थोड़ा ज़्यादा ड्रामा, थोड़ा ज़्यादा प्रोपेगेंडा वाला फीलिंग ज़्यादा आ रहा है। लेकिन ये, अ, Netflix बनाया है और Season 1 का रेपुटेशन बहुत अच्छा रहा है और अच्छा चांसेस है Season 2 3 भी बनाया जाएगा। लेकिन मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ, नौ-, नाम मैच कर रहा है कि ये पहला नॉवल का है और पहला नॉवल से मैच कर रहा है, लेकिन ये तीनों नॉवल से थोड़ा एसेंस, एसेंस उठाए हैं।
और ये ऑलमोस्ट अलग है, मतलब आप इसको पढ़ लें तो आपको ब्रॉड स्ट्रोक पता चल जाए, लेकिन एग्जैक्टली ये होगा ऐसा होगा वैसा ज़रूरी नहीं है। तो ये Media है, मतलब है इसका सिग्निफिकेंस है, इंपॉर्टेंस है, और देखिए आगे कैसे चलता है। तो अब बात करते हैं Story क्या है, यानी ये जो रिलीज़ कर दी है, तो इसमें हिसाब ये है कि यहाँ पे मैं क्लियर कर देता हूँ, अब आप देख रहे हो तो आप स्पॉइलर वाला मटेरियल आपको मिलेगा, लेकिन पूरी Story का कुछ नहीं बिगड़ना चाहिए। तो हिसाब है फर्मी पैराडॉक्स को जो एक्सप्लेन किया गया, फर्मी पैराडॉक्स का कहा जाता है कि भैया इतने सारे प्लैनेट हैं यूनिवर्स में, सब प्लैनेट में से मेजॉरिटी प्लैनेट मान लीजिए अनहॉस्पिटेबल टू लाइफ है, कुछ तो प्लैनेट होंगे। अब वो परसेंटेज आप बहुत कम कर देते हो, मतलब zero point zero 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 one कर देते हो, तो भी मिलियंस ऑफ प्लैनेट आते हैं जिसमें लाइफ होना चाहिए, तो बाकी सब लोग कहाँ पे हैं? तो इसका बहुत सारा जवाब है, लेकिन इस आ, Media के अंदर इसका जवाब है कि वो डार्क फॉरेस्ट हाइपोथेसिस पे मान रहा है, यानी कि जिस यूनिवर्स में ये कहानी लिखी गई है उस यूनिवर्स में डार्क फॉरेस्ट अप्लाई होता है। डार्क फॉरेस्ट ये है कि लाइफ बहुत सारा है, लेकिन सब चुपचाप से शांति से बैठा हुआ है और कोई अगर मुंह खोलता है तो उसे धप्पा मार दिया जाता है। तो साइलेंट एंड हॉस्टाइल, यानी कि अगर आप कॉन्टैक्ट किए तो वो आपके आपको फोड़ देने वाले हैं। आपको मतलब इस दुनिया में जितने भी लोग ग्रो कर रहे हैं वो सब शांति से ग्रो कर रहे हैं, किसी को हल्ला नहीं करना है, एकदम बाहर सिग्नल नहीं भेजना है, एकदम चुपचाप डार्क फॉरेस्ट है। और ऐसा क्यों है? इसका लॉजिक ये है कि आ, ला, आ, कोई भी स्पीशीज है, सिविलाइजेशन, उसे ग्रो करना है, ठीक है, बढ़िया बात है, लेकिन रिसोर्सेज यूनिवर्स में लिमिटेड है। ये ये दिखा रहा है कि मतलब थोड़ा सा ह्यूमन सोच पे चल रहा है, ह्यूमन सोच भी क्या है, मतलब आउटडेटेड सोच पे चल रहा है भाई। एक मतलब सोलर सिस्टम में जितना रिसोर्सेज है उसे ख़त्म कर पाना लगभग नामुमकिन है, और वो भी अगर आप ढंग से क्वार्टर से स्केल पे चलने लगो बहुत ज़्यादा रिसोर्स होता है। बट ठीक है, मतलब लॉजिक वही है कि प्लैनेट से लिमिटेड रिसोर्स है तो उसको सब लोग हड़पने जा रहे हैं। इसलिए अगेन प्लैनेट इंपॉर्टेंट नहीं है। एक बार आप स्पेस पे चल गए, एक बार स्पेस हैबिटेट पे चल, और जबकि ये सब स्पीशीज में आर्टिफिशियल ग्रेविटी है तो स्पिन हैबिटेट्स की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, वो सब लिमिट खत्म हो जाता है। लेकिन ठीक है, लॉजिक ये है कि resources at the end her solar system का लिमिटेड होता है, एक सिविलाइजेशन सो, अपने सोलर सिस्टम से आगे बढ़ना चाहिए, तो वो कॉन्फ्लिक्ट बना देता है कि ठीक है आप बाहर गए लेकिन अब वहाँ पे कोई है तो, तो आपको तो खाना पड़ेगा, क्योंकि आपका प्राइमरी पर्पस, लाइफ का प्राइमरी पर्पस है रिप्रोडक्शन एंड ग्रोथ, एक्सपेंशन, तो वो तो जाके दूसरे पे धप्पा मारेगा, तो इसीलिए आपको चुपचाप रहने में फ़ायदा है। और अगर गलती से किसी का सिग्नल आपके पास आ जाता है तो आपकी ज़रूरी, मतलब आपके लिए कंपलसरी कि आप जाके उन पर धप्पा मारो, क्योंकि अगर ऐसा नहीं करते, जैसे इसी में है एलियंस हैं, तो अगर एलियंस इग्नोर करते हैं इंसानियत को तो इंसान के पास एक बेनिफिट आ जाता है कि इंसान टेक्नोलॉजिकली ग्रो कर सकता है एक्सपेडेंशियली। और ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है इस में, आ, मतलब यूनिवर्स में फास्टर देन लाइट ट्रैवल के पीछे उतना डिस्कशन नहीं हुआ है। और लॉजिक ये है कि अगर आप किसी को पकड़ भी लेते हो कि 400 साल में हम यहाँ पहुँच जाएंगे, वो 400 साल में क्या होगा आप कैसे जान सकते हो? मतलब यूनिवर्स का कैसे 400 साल तो बहुत जल्दी बताया जा रहा है। मान लीजिए आप 10,000 साल दूर हो किसी चीज़ से, मतलब आपकी ट्रैवलिंग स्पीड पे आपको 10,000 साल लगेगा पहुँचने में, पहुँच जाओगे ठीक है, लेकिन 10,000 साल में क्या हुआ? क्योंकि 10,000 साल पहले अगर इंसानियत के जाएंगे तो कुछ कुछ नहीं था, आप 100 साल पहले जाएंगे तो लगभग कुछ नहीं था। तो समझ रहे कि ये जो एक्सप्लोजन ऑफ technology होती है कॉस्मिक स्केल पे इतना तेज होता है कि अगर आपको कोई दिख गया उसको तुरंत संभालना है, इग्नोर नहीं कर सकते हैं। तो वही बोले साइलेंट और हॉस्टाइल है, यानी कि चुपचाप से रहो और नज़र रखे रहो, अगर कोई हल्ला किया धप्पा मार दो। जैसे होता है ना जंगल में है, जंगल में आप एकदम छिप छिप के चल रहे हो, हथियार लेके एकदम चुपचाप से चल रहे हो, कोई टुक सा आवाज आए तुरंत आप वहाँ फायर कर दोगे, आपको लेना देना नहीं है कि वो फ्रेंडली है कि वो है, वो तुरंत आपको ठोकना है। सेम वही लॉजिक है। तो इस Three Body Problem का जो इन्वायरमेंट है, जो यूनिवर्स है, उसमें वही है कि ये मा, माना जा चुका है, प्रूवन हाइपोथेसिस समझ लीजिए है। तो इसमें वही समझिए। अब ये इसका एसेंस क्या है, Story का एसेंस क्या है? Story का एसेंस है कि हम लोग रिएक्ट कैसे करते हैं जब डेंजर है, मतलब ठीक है डेंजर है, जैसे बहुत सारे एलियन स्टोरीज में लिखा जाता है, उसमें डेंजर में एक बात होती है वो इमिनेंट होता है, आ गया अब क्या करोगे, समझ रहे हैं? मतलब हम लोग को एक शॉक दे देता है। अब ये थोड़ा सा ट्विस्ट कर देते हैं कि शॉक जो अगर आपको दे रहे हैं वो अगर हम धीरे से दें तो एलियन आ रहे हैं, ठीक है, वो 400 साल में आएंगे, अब पूरा डायनामिक बदल जाता है। ये बहुत यूनिक बात है क्योंकि 400 साल समझिए बहुत ज़्यादा नहीं है। हमारे यहाँ बिल्डिंग्स हैं जो 400 साल पुराने हैं, कंपनीज हैं जो रोलेक्स 400 साल पुराना है, तो समझ लीजिए कि 400 साल बहुत ज़्यादा नहीं होता है। लेकिन अगर आप बोलते कि देखो 400 साल में एक तबाही आने वाली है, हमें तैयारी करना है, कितना चांसेस है कि लोग करेंगे वो? ये एक बहुत बड़ा सवाल है कि हमें वार्निंग शॉट मिल गया कि भैया आने वाले हैं, तांडव आने वाला है, 400 साल में तैयारी करो। अब रहा बात कि कितने लोग उसको ध्यान देंगे, कितने लोग भैया 400 साल में भैया हम जिंदा रहेंगे कि नहीं रहेंगे, हमारे मतलब समझ रहे कि लिटरली लोग कई रास्ते पे जा सकते हैं। कुछ लोगों को कोई लेना देना, भैया मैं जिंदा रहूंगा, मेरे बच्चे रहेंगे कि नहीं रहेंगे, उनके बच्चे रहेंगे कि नहीं, उनके बच्चे की बात होगी तब जाके ऐसे कई सारा जनरेशन करोगे तब जाके आपका वो रिटर्न क्या है, तो उतना का लोड का ही ले। लेकिन अगर आप तैयारी शुरू से नहीं करोगे तो आप बोल जाओगे। तो ये बहुत सीरियस यूनिक पर्सपेक्टिव है जो मतलब जेन्युइनली काफ़ी रेयर। एलियन बाकी सारे में होता है एलियन आ गया अब क्या, यहाँ पे लाइक एलियन आ रहा है पता चल गया है, लेकिन 400 साल में आएगा, इसलिए तो ये बहुत ही यूनिक है कि मतलब डेंजर है, रियल है, लेकिन एब्सोल्यूट ये स्लो है, 400 साल में आएगा तब क्या होगा। जैसे कि ग्लोबल वार्मिंग रियल है, एब्सोल्यूट है, लेकिन स्लो है, तो इसलिए कोई ध्यान नहीं दे रहा। अगर ग्लोबल वार्मिंग ऐसा हो कि सर प- पाँच मिनट में आप मरने वाले हो, सब कोई सब चीज़ छोड़ छाड़ के ठीक करने लग जाएगा उसको, लेकिन वैसा नहीं है क्योंकि वो स्लो है। क्रीपिंग डिजास्टर इंसानियत को नहीं दिखता है। इंसान का सबसे बड़ा वीकनेस मतलब हमारे एवोल्यूशनरी पाथ के कारण यही है कि हम लोग स्लो चीज़ को नहीं देख सकते। आप नदी पे बांध बनाएंगे, नदी सूख जाएगी, ये पचेगा ही नहीं इंसान को। जबकि सारे मैथमेटिशियन और हाइड्रोलॉजिस्ट जिनका काम होता है सरकार को लिख के देना, वो लिख के दे देंगे सर तीस साल में खत्म हो जाएगा, पचेगा ही नहीं। वो तब भी बांध बनाएंगे, तब भी हुलुलुलु करेंगे और लोग हम लोग प्यासे मर जाएंगे। तो ये उसी बात को थोड़ा स्ट्रेच करके दिखाते हैं कि सर प्रॉब्लम है, आपको तैयारी करना है, अच्छा चार सौ साल में आप गर्दा उड़ा दोगे, लेकिन आप करोगे ही नहीं क्योंकि चार सौ साल बाद है। तो ये बहुत अच्छा ट्विस्ट डालता है। और दूसरा, यहाँ पे इंसानियत को एज ए कलेक्टिव नहीं दिखाया कि इंसान है तो इंसान है, राइट, मतलब ह्यूमन इक्वल्स ह्यूमन, ऐसा नहीं है। यहाँ पे ये दिखा रहे हैं कि हम लोग कलेक्शन ऑफ इंडिविजुअल्स हैं, यानी कि जो जो कैरेक्टर्स हैं वो सब रोल प्ले कर रहे हैं। अ, हर कोई होता है ना, जैसे कि आप कितना भी कह लो इन ह्यूमैनिटी है, लेकिन ओपनहाइमर का जो रोल था उसके कारण हम लोग न्यूक्लियर एज में घुसे। अब वो रोल के जगह पे वो कुछ अलग रोल कर देते तब बहुत सी बात है, आइंस्टाइन के केस में भी कह लीजिए, तो बहुत सारे पॉइंट्स होते हैं जहाँ पे इंसानियत की मतलब एज ए कलेक्टिव डिसीजन जो है, स्टीयरिंग व्हील जो है कुछ लोगों के पास आ जाती है। अब वो डिसाइड करते हैं लेफ्ट जाना है, राइट जाना है, ऊपर जाना है, नीचे जाना है, वो डिसाइड करते हैं। तो ये स्टोरी में बहुत अच्छे से दिखा पाए हैं, यानी कि जैसे इस लेडी के कारण से मतलब पूरा तिगड़म स्टार्ट हुआ है, उसके पास एक डिसीजन आया, उसने लिया। और ये एक्चुअली थोड़ा रियलिस्टिक है कि इंसानियत को ऐसे दिखा देना शॉक वाले केस में हो सकता है कि वो तुरंत सावधान हो जाओ, लेकिन अगर धीरे से आ रहा तब, और कोई एक आदमी मान लीजिए जो एकदम बर्न्ट है सिविलाइजेशन से, ठीक है, जिसकी वाट लगी पड़ी है पूरा, मतलब ज़िंदगी से वो पूरा ऊब चुका है, मतलब एक होता है ना कि भैया ये दुनिया रहे ही नहीं तो ही अच्छा है, और उसके हाथ में स्टीयरिंग आ जाए गलती से, तब ये बहुत अच्छे से स्टोरी उस पार्ट को शो कर पाए हैं कि इंसानियत को ऐसे करके सब इंसानियत इंसानियत के लिए कर रहे हैं, ज़रूरी नहीं है। अगर आपकी पर्सनल ज़िंदगी में आग लगी पड़ी है आपको कोई लेना देना नहीं है। तो ये बहुत अच्छा मतलब स्टोरी में प्रेजेंटेशन हुआ इसका, ये मैं जेन्युइनली कहूँगा कि यही है इस स्टोरी का मेन एसेंस। और इसमें रियलिस्टिक पार्ट ये है कि स्पीसीज ट्रेटर भी है, यानी कि बहुत लोग हैं जो इंसान जिनको लेना देना ही नहीं है, लाइक, और वो इसलिए नहीं है कि उनको लाइक एलियन से प्यार है, उनको इसलिए कि इंसान से नफरत है। और मेरे Telegram Group में इतने लोगों का पढ़ रहा हूँ कि like I am like I understand it now. तो वो सब बहुत अच्छे से दिखाया कि स्पीशीज इंडिविजुअल जो हैं, जो होपलेस हो चुके हैं, जो फेडअप हो चुके हैं, वो पूरा सिविलाइजेशन को रिस्क में डाल देते हैं। तो ये स्टोरीज में बहुत अच्छे से दिखाया गया, इसीलिए मैं कहूँगा इसको देखिए तो, और किताब पढ़ सकते हैं तो बल्ले बल्ले तो है, मतलब थोड़ा यूनिकनेस जेन्युइनली बहुत दिन बाद मुझे कुछ ऐसा ट्रूली यूनिकनेस में देखने को मिला। अब बात करते हैं Three Body Problem, यानी mathematically N body problem. N body तब बन जाता है जब दो से ऊपर चला जाता है, थ्री हो, फाइव हो, फिफ्टी हो, फर्क नहीं पड़ता, N-body problem उसे कहते हैं। तो N-body problem, यहाँ पे अब हम लोग आते हैं science पे। तो science में यह है कि जहाँ आपके पास दो ऑब्जेक्ट्स की आप ऑर्बिट कैलकुलेट करने की कोशिश करो सेलेस्टियल लेवल पे, ठीक है, जैसे सन और अर्थ, बम बम कैलकुलेशन, कोई टेंशन नहीं है। लेकिन अगर आप करते हो कि सन और मान लीजिए बाइनरी स्टार सिस्टम हो या ट्राइनरी स्टार सिस्टम हो, कैलकुलेशन करना दिक्कत हो जाता है, इम्पॉसिबल होने लगता है। और रहा बात, ये न्यूटन के टाइम में था कि न्यूटन ने मैथमेटिक्स निकाला, बल्ले बल्ले है, प्लैनेट्स हैं, ठीक है। अब उन्होंने सिस्टम का स्टेबलाइजेशन करने लगे कि ठीक है, हमने कैलकुलेशन कर लिया, सबका ऑर्बिट पकड़ में आ गया, अब वो ऑर्बिट को आगे ले जा रहे हैं, ठीक है, एक सौ साल बाद, दो सौ साल बाद मैथमेटिकली आप आगे बढ़ाते जा रहे हो, ठीक है। अब यहाँ पे सारा सिस्टम अनस्टेबल हो जा रहा था, यानी कि ये प्लैनेट किसी में भिड़ जा रहा था, प्लैनेट सन में गिर जाता था या इजेक्ट हो जा रहा था, तो ये हो तो नहीं रहा है। तो इस टाइम में न्यूटन ने वहाँ बोल दिया कि गॉड आके बीच बीच में ट्विन करता रहता है कि मतलब ठीक है, हमने सोलर सिस्टम बना दिया है, सोलर सिस्टम चल रहा है ग्रेविटी से, लेकिन अनबैलेंस है, मैथमेटिकली अनबैलेंस है, तो बीच बीच में गॉड आके टाइट कर देता है, स्क्रू ढीला होता है, टाइट कर देता है। फिर ठीक है, ये हुआ न्यूटन के टाइम में। न्यूटन के बाद काफ़ी लोगों ने और मेहनत किया और रिसर्च किया, तब पता चला कि नहीं सर जी वैसा है नहीं, आपका मैथमेटिकल प्रॉब्लम सच है, लेकिन आ, मतलब अर्थ के केस में हमारा ये होता है कि बाकी सारे का फोर्सेस कैंसिल आउट हो जाता है, यानी कि जो प्लैनेट हम लोग का ढिंक चिका कर रहे हैं, दूसरा प्लैनेट दूसरी तरफ से ढिंक चिका कर रहे हैं, यानी नाइन प्लैनेट्स जो ढिंक चिका कर रहे हैं वो सब इतना छोटा हो जाता है कि फर्क नहीं पड़ता, इसीलिए हमारा सिस्टम लॉन्ग टर्म स्टेबल है, यानी कि आज के टाइम पे किसी ने प्लानिटरी मोशन का प्रोजेक्शन करते हैं 100 साल बाद, वो मैच करेगा और सोलर सिस्टम स्टेबल है। तो वहाँ से गॉड जी को हटा दिया गया भैया सर जी आपकी जरूरत नहीं है यहाँ पे। तो N-body problem बहुत टाइम से है, ये एकदम क्लियर कर देना, ये मैथमेटिकल है, फैक्चुअल रियलिटी है। तो इसकी अंडरस्टैंडिंग धीरे धीरे बढ़ी है, मतलब 200 साल लगा है इसका अंडरस्टैंडिंग समझने में। तो ये जेन्युइनली एक बड़ा प्रॉब्लम है। और इसका मतलब क्या होता है रियल लाइफ में, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब होता है केओटिक और अनप्रिडिक्टेबल। मैं एकदम क्लियर कर, प्रिडिक्टेबल है लेकिन इतने सारे वेक्टर्स हैं कि आप नहीं कैलकुलेट कर सकते। सारा चीज़ साइंटिफिक है, मैजिक नहीं है, जोकर नहीं है, लेकिन इतने वेरिएबल्स हैं कि उस सबका हिसाब नहीं रहा, और कोई भी वेरिएबल थोड़ा सा भी चेंज होता है आउटपुट एकदम हुलुलुलु हो जाता है। इसी को हम लोग केओटिक कहते हैं। केओटिक का ये मतलब नहीं होता अनप्रिडिक्टेबल, केओटिक का मतलब होता है प्रिडिक्टेबिलिटी इतनी कम है कि वो ऑलमोस्ट अनप्रिडिक्टेबल हो जाता है। आप सारा वेरिएबल कलेक्ट कर लो, आप कैलकुलेट कर लो, लेकिन सारा वेरिएबल्स में कितना प्रिसीजन रखोगे, थोड़ा सा थोड़ा सा पर्टर्बेशन होता है, चेंज हो जाता है। तो यही समझना बहुत ज़रूरी है। अब ये प्रॉब्लम है, रियल लाइफ में है, मैथमेटिशियंस को सिखाया जाता है, ये बहुत बड़ा एस्ट्रोफिजिक्स का स्टडी डिपार्टमेंट है, ये रियल है। लेकिन इसमें ये समझिए कि हम लोग इसको थोड़ा सॉल्व कर लिया है। ये हमारा लिमिट करता है कि कितना दूर तक आप सेलेस्टियल मोशन को प्रेडिक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और हमारे केस में हम लोग लकी हैं क्योंकि सन का मास जो है वो इतना ज़्यादा है कि बाकी सबका मास को वो जीरो कर देता है, तो इस लाइक सन इज लाइक हम संभाल लेंगे। लेकिन अल्फा सेंटोरी जाते हैं, वहाँ पे दो स्टार है और ढिंकचिका होता है। वहीं पे आप कहीं जाते हैं जहाँ थ्री स्टार्स है, वो बहुत ज़्यादा ढिंकचिका हो जाता है। तो ये बात एकदम सच है कि थ्री बॉडी अगर आपको मिल जाता है झेलने के लिए तो उसका कैलकुलेशन करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होगा। लेकिन ये समझना बहुत ज़रूरी है, ये अनसॉल्वेबल नहीं है। ये बस ये समझिए इसका ये अम, हम लोग अनसॉल्वेबल मैथमेटिकली है कि आप 500 साल बाद क्या होगा ये आप नहीं निकाल सकते, लेकिन 50 साल बाद क्या होगा वो निकाल सकते हो। उसका टाइम होराइजन टाइट है, लेकिन ये नहीं है, क्या बोलते हैं, जीरो नहीं है कि मतलब आप अगला सेकंड क्या होगा नहीं पकड़ सकते हो, ऐसा नहीं है। ये हम लोगों ने मतलब बोल रहे हैं पिछले 200 साल से इसमें मेहनत किया जा रहा है, तो सारा चीज़ क्लियर हो गया। टिप्स एंड ट्रिक्स डेवलप किए गए इसको सॉल्व करने के लिए। सबसे बड़ा ट्रिक था न्यूमेरिकल इंटीग्रेशन। ये मैथमेटिक्स को जब से लगाने लगे तो ये प्रिडिक्टेबल हो गया। मैं क्लियर कर देता हूँ, प्रिडिक्टेबल है तो इसका ये मतलब नहीं लॉन्ग टर्म प्रिडिक्टेबल है, यहाँ टर्म समझना पड़ेगा। अगर आपको कोई बोलता है कि थ्री बॉडी सिस्टम को आप प्रिडिक्ट करो क्या होगा एक हज़ार साल बाद, आप नहीं कर सकते। लेकिन आपको कोई बोलता है थ्री बॉडी सिस्टम को प्रिडिक्ट करो कि एक सौ साल बाद क्या होगा, अब आप कर सकते हैं। आपका बहुत अच्छा सेंसर है, बहुत अच्छा डिटेल है, तब आप ऑलमोस्ट हंड्रेड एंड फिफ्टी भी कर पाओगे। और ये डिपेंड करता है कि सिस्टम का इनहेरेंट स्टेट क्या है, डेटा कितना अच्छे कलेक्शन कर रहे हैं, तो आप प्रिडिक्शन बढ़ा पाओगे। और इसको मैथमेटिकली अगर पचाना है ना तो ऐसा समझिए कि वेदर में अगर आपको कोई बोलता है कि हमको प्रिडिक्शन दो एक महीना बाद क्या होगा, नहीं कोई बोलने वाला, कोई वेदरमैन नहीं बताने वाला, कोई भी साइंटिस्ट नहीं बताएगा। लेकिन आप बोलोगे सर एक हफ्ता में क्या होने वाला, तो बता देंगे। अभी जैसे पोलारिस डॉन स्पेसेस का लॉन्च करना है, वो एक हफ्ता आगे का चल रहे हैं कि एक हफ्ता बाद वेदर कैसा रहेगा लगभग, जिस टाइम हमें रिटर्न लैंड कराना है, कि हाँ वहाँ ओशन काम रहेगा, क्या वो एब्सोल्यूट गारंटी है? नहीं, लेकिन उसके हिट रेट कितना बहुत अच्छा है, तभी उसके भरोसे चल रहे हैं। तो लॉजिक वही समझिए कि हर चीज़ का एक ये प्रेडिक्शन होराइजन होता है कि आप प्रेडिक्ट कर रहे हो कितना आगे तक। प्रेडिक्शन एक हफ्ते तक का वेदर में किया जा सकता है। कल को और बेटर technology हो जाए और बेटर मैथमेटिकल इंटीग्रेशन हो जाए तो हम लोग टाइम स्लॉट और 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 करके प्रिडिक्ट करेंगे, मे बी पंद्रह दिन तक खींच पाएंगे कि पंद्रह दिन आगे तक का वेदर अच्छा पता चल जाता है। लेकिन अगर कोई बोलता है भैया एक साल आगे क्या वेदर में होगा, सर वो लॉल हो गया, उसमें बहुत ज़्यादा केओस आ जाएगा। और जब आप सेलेस्टियल बॉडी में बात कर रहे हैं ना तो सैडल पॉइंट हमारा बैंड बजाता है। सैडल पॉइंट क्या है? ये स्टेबल और अनस्टेबल पॉइंट एक साथ है। जैसे कि आप लोग देखते होंगे जब जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप का, कि उसको लगरांज पॉइंट में डाला गया। लगरांज पॉइंट क्या है? वो मल्टीपल बॉडी सिस्टम का, एन बॉडी सिस्टम का आउटपुट है, यानी कि सन है, अर्थ है, मून है, पॉइंट्स बन गए। पॉइंट्स क्या है? वो स्टेबल है। अब ट्रिक ये है, वो स्टेबल टू डायमेंशन में, थ्री डायमेंशन में नहीं स्टेबल होता। बहुत सारे पॉइंट थ्री डायमेंशन में अनस्टेबल हो जाते हैं। यानी कि वो आप देखिए एक एक्सिस से देखिएगा लगेगा ऐसे डिप है, ठीक है, डिप में हर चीज़ आके नीचे आना चाहेगा, लो एनर्जी स्टेट पे आना चाहेगा, चिल मारना चाहेगा, ठीक है, उसको आपने स्टेबल कर दिया। एक्सिस घुमाइए, अरे वो तो कर्व हो गया, वो मतलब जिस चीज़ का वो डिप है दूसरे चीज़ का वो पीक है, तो वहां पे थोड़ा सा भी पर्टर्बेशन हो गया, ट्विक ट्विक। यही है मेन सेलेस्टियल बॉडी का, यही जान निकालता है, इसको कैलकुलेट करने में बैंड बजता है। और ऐसा नहीं कि हम लोग नहीं कर सकते, बस गारंटी नहीं दे सकते वो एग्जैक्टली कहाँ पे है, क्योंकि कोई भी मेजरमेंट का लिमिट होता है। जैसे कि अगर ह्यूमैनिटी कैलकुलेट करता है, मतलब हमारे पास जो जितना अभी डेटा है, ठीक है, उस डेटा में हम लोग एक मिलीमीटर मरकरी को शिफ्ट कर देते हैं, पूरा प्लेनेट स्वाहा हो जाता है, एक मिलीमीटर। यही है, ये एम्पलीफाई कर देता है। आप थोड़ा सा ढिंक चिका करते हैं तो वो आराम से ऐसा हो सकता है कि नीचे जाके ऊपर चला जाए, लेकिन आराम से हो सकता है कि नीचे जाके दाएं चला जाए, नीचे जाके बाएं चला जाए। वही है, केओस इतना बढ़ जाता है कि प्रिडिक्टेबिलिटी का होराइजन शॉर्ट होने लगता है। तो यही मेन वही समझ है, Three Body Problem क्या रियल है? एकदम रियल है, उसे N-body problem कहते हैं। उसका मतलब है कि हम लॉन्ग टर्म प्रिडिक्शन नहीं कर सकते, चाहे आप कितना बड़ा भी सुपर कंप्यूटर लगा दीजिए, वो लॉ ऑफ फिजिक्स में है, उसका केओस जो है बहुत हाई है, नहीं प्रिडिक्ट कर सकते। लेकिन मैं न्यूमेरिकल इंटीग्रेशन करके आप इवेंट होराइजन बढ़ा सकते हो, मतलब प्रिडिक्शन होराइजन को बढ़ा सकते हो, बहुत लंबा नहीं कर सकते। सिंपल बॉडी में तो अरे सर हम बोल दिए दस हज़ार साल बाद, मतलब वहीं का वहीं रहेगा। अब फिर टू बॉडी में सर हज़ार साल तक खींच पाएंगे, थ्री बॉडी में सर पचास साल में खुश रहो, उससे ज़्यादा नहीं उड़ना है। तो ये N-body problem है, लेकिन इसको ऐसा मत मानिए कि सॉल्व ही नहीं हो सकता, आप कर सकते हो, लेकिन होराइजन आपका टाइट रहेगा, होराइजन बहुत लंबा नहीं रहेगा। ये मुझे मेन Story में मेन थोड़ा यही तिगड़म लगा था, आगे हम क्लियर करते हैं। अब रहा बात कि एलियन मुझे बड़े स्टूपिड लगे इसमें, वो कारण ये है कि ये लोग स्पेस फ्लीट बना लिए, जो कि बहुत बड़ी बात है कि पूरा ऑलमोस्ट वो प्लैनेट में समझ लीजिए काफ़ी बड़ा हिस्सा को भेज रहे हैं धरती की तरफ जाके धप्पा मारो, ठीक है। और वो वन परसेंट लाइट स्पीड पे चल रहा है, जो कि थोड़ा उतना बड़ा नंबर नहीं है, लेकिन ठीक है, उनको चाहिए था कि चार सौ साल लगे और उनके हिसाब से वो अल्फा सेंटोरी से आ रहे हैं, ठीक है, चलो ठीक है। तो स्पेस फ्लीट का हिसाब बना कि वो आ, क्या बोलते हैं, आपका ये 400 साल में पहुँच जाएँगे, ठीक है। इनके पास सेंटिएंट एआई है, यानी जिस लेवल पे हमारा एआई पहुँचा नहीं है उससे कई गुना आगे पे चल रहे हैं। और वो एआई, ठीक है, एआई है तो एआई को पैकेज कैसे करोगे, राइट? एआई आपका आपके प्लेनेट में है, अल्फा सेंटोरी में, अल्फा सेंटोरी यहाँ कैसे भेजोगे? वो सोफॉन्स बनाते हैं, यानी कि ये प्रोटॉन लेते हैं, प्रोटॉन में इतना एनर्जी ठूंसते हैं कि उसे हायर डायमेंशन में अनफोल्ड कर देते हैं। वो इतना बड़ा हो जाता है कि प्लैनेट के साइज का हो जाता है। ये है उसमें कि प्लैनेट को कवर कर लेते हैं, फिर उसके अंदर ये इलेक्ट्रॉन ये करते हैं, एच करके उसको कंप्यूटर में बदलते हैं, जैसे हम लोग ना सिलिकॉन वेफर में एचिंग करके बनाते हैं, प्रोटॉन में हो रहा है, प्रोटॉन इतना बड़ा कर दिया, उसको एच करके ये कर दिया, फिर प्रोटॉन को फिर से फोल्ड कर दिया, फिर प्रोटॉन को ये कर दिया, इंटेंगल कर दिया, दो अपने पास रखे, दो धरती में भेज दिया, और वो प्रोटॉन्स है, चार्ज पार्टिकल है, उसे लाइट स्पीड पे एक्सेलरेट करके भेज पाए। क्या ऐसा हो सकता है? हंड्रेड परसेंट लाइट स्पीड नहीं जाएगा, लेकिन 99.99 वो तो हम ही लोग कर लेते हैं, लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर वही करता है, तो वो करके भेज दिया। ये इस लेवल पे, ठीक है, रियल टाइम कम्युनिकेशन कर पा रहे हैं proton based super hyper computer से, जो कि प्लैनेट के साइज का है, और ये सब हो रहा है, ठीक है। और इनका बायोलॉजिकली के बारे में कभी दिखाया नहीं गया, लेकिन एक चीज़ का ये हाइबरनेट करते हैं, यानी कि चूंकि इनका थ्री बॉडी सिस्टम है, यानी कि इनका जो सोलर सिस्टम है उसमें थ्री स्टार्स हैं, अनस्टेबल है, तो बायोलॉजी जब इवॉल्व की तो वो हाइबरनेशन में जाता था ताकि वो जब ढिंक चिका हो जाए, जब बहुत ज़्यादा नज़दीक आ जाए सन के या बहुत ज़्यादा दूर चले जाएँ सन से, तो बोले सिस्टम केओटिक है, तो वो केओटिक ईरा को बाईपास करने के लिए हाइबरनेशन में जाते हैं। तो बायोलॉजी इनको ये भी एडवांटेज दे दिया। और वो लोग झूठ नहीं बोल सकते हैं क्योंकि मतलब उनका इकोसिस्टम वैसा इवॉल्व हुआ कि लाइज, डिसीट ये सब उनके लॉजिक में नहीं है, ठीक है। इतना सारा एडवांटेज है, आई एम लाइक, और ये लोग थ्री बॉडी नहीं मॉडल कर सकते, ये थ्री बॉडी सही में नहीं मॉडल कर सकते जेन्युइनली। इट्स लाइक मतलब ठीक है, मैं मान सक एकदम आराम से मान सकता हूँ, इंसानियत को बोल रहे हैं ना, हम लोग 200 साल से खट रहे हैं इसके बजाय, तब जाके अब हमारा इतना कंप्यूटर हो गया है, इतना प्रोडक्टिव एबिलिटी हो गया कि अब अगर हम लोग प्रोब लगा देते हैं हर जगह पे सोलर सिस्टम पे, तो आराम से मॉनिटर कर सकते हैं और और जो हमारा होराइजन है उसे बहुत आगे ले जा सकते हैं। और इतना तो आराम से ले जा सकते हैं कि सर आपको हाइबरनेशन के लिए मान लीजिए तीन महीना चाहिए हाइबरनेशन करने के लिए, जो कि दिखाते हैं कि बहुत हाई स्पीड है, मान लेते हैं कि हाइबरनेशन होने में ज़्यादा टाइम लगता है इनको, उतना टाइम से आप आराम से कर सकते हो। ओ सर केओटिक एरा आने वाला है, ये प्लानट जो है सैडल पोजीशन में से लेफ्ट गया है कि राइट गया है, उससे क्या असर होगा, ठीक है सर केओस में जा रहा है कि आ, मतलब पीस एरा में जा रहा है, केओस में जा रहा है सर, ठीक है सर हाइबरनेशन शुरू कर दो, कोई टेंशन नहीं है, सब लोग चिल मारो। और वो दिखा रहे हैं कि प्लानट स्टरलाइज नहीं हो रहा है, आ, बस पॉपुलेशन कम डाउन होता है। तो वो एकदम नहीं पचा, वो लिटरली लग रहा था कि ऑथर को नहीं समझ है कि थ्री बॉडी सिस्टम का एक्चुअल मतलब क्या होता है, विच इज़ ऑड क्योंकि वो इंजीनियर है, बट अगेन वो एस्ट्रोफिजिसिस्ट को पता है कि भैया सिर्फ हमारा टाइम होराइजन श्रिंक हो जाता है, ये नहीं होता कि आप प्रिडिक्ट ही नहीं कर सकते। और आप ये सब चीज़ दिखा रहे हो कि भैया सेंटिएंट एआई या प्रोटॉन को इलेवन डायमेंशन तक अनफोल्ड कर दे रहे हो, इट्स लाइक सर तब नहीं पच रहा है। एंड इट्स लाइक उसके वो सब तो ठीक, वो आप प्रिडिक्शन थोड़ा मैथमेटिक्स वाले बात आ गई।
हमको बस ये हंसी लगा कि जो भी सिस्टम्स हैं जो इतना अनस्टेबल होता है वो उतना कंट्रोलेबल हो जाता है। यानी कि अगर आप फाइटर जेट बनाते हो उसमें और जंबो जेट में क्या अंतर है? जंबो जेट ऐसा बनाया जाता है कि वो स्टेबल है, यानी कि अगर पायलट कंट्रोल इंटरपुट नहीं डाले वो तब भी स्टेबल चलता रहेगा। फाइटर जेट है, अगर कंप्यूटर उसका इनपुट लेना बंद किया वो क्रैश कर जाएगा। ऐसा क्यों? फाइटर जेट को बनाया जाता है अनस्टेबल, यानी वो एरोडायनेमिकली अनस्टेबल होता है। ऐसा क्यों? तभी जाके वो डॉग फाइट कर सकता है, तभी जाके ढिंक चिका कर पाता है। आपका जंबो जेट नहीं कर सकता है ढिंक चिका। तो जो भी सिस्टम, वही सैडल पॉइंट वाली लॉजिक, आप जितना सैडल पॉइंट को शार्प रखोगे उतना आराम से इन्फ्लुएंस भी तो कर सकते हो। आप प्रोब डाल दो ना दूसरा कि भैया सर ये सन इस पॉइंट पे जगह है, सर हम दूसरा प्रोब डाल के इधर खींच देते हैं ना, आप बोलेगा आप स्टार कैसे खींच लोगे? आराम से कर लेंगे। हम लोग करते हैं, हम लोग जुपिटर पे जितना ये करते हैं ग्रेविटेशनल स्लिंग शॉट करते हैं वॉयेजर से, वो प्लैनेट का ऑर्बिट से एनर्जी निकाल लेता है, थोड़ा सा लेकिन निकालता है। और सैडल पॉइंट आपका इतना शार्प है कि एकदम प्रिडिक्ट नहीं कर पा रहे हो, यानी कि वो बहुत शार्प पॉइंट, यानी थोड़ा सा निकालो प्लैनेट वहीं, मतलब स्टार वहीं चला जाएगा जहां आप ले जाना चाहते हो। और स्टार को नहीं करना है तो प्लैनेट को कर दो। आप इतना इतना और ये लोग तो प्लैनेट के साइज का बात कर रहे हैं तो इसलिए पचा नहीं मेरे को यार, अब कम ऑन यार पचा नहीं। इसीलिए बोले थ्री बॉडी का अंडरस्टैंडिंग ना बहुत सरफेस लेवल पे था, इसलिए थ्री बॉडी उतना बड़ा समस्या नहीं है जितना दिखा रहे हैं। और उस ये सब अगर आपके यहाँ से we had a सोफान, we had faster than light communication, instant communication, it's like भाई तब बड़ा चीप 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 सिविलाइजेशन हो सर आप, वही बोला और लाइक भाई उतना तांडव क्या कर रहे हो भैया, जो भी आपका मतलब उनका होता है कि बहुत ज़्यादा सन नज़दीक आ गया, ठीक है शील्ड लगा दो ना, प्लैनेट के आगे शील्ड लगा दो, और आप बता रहे हो प्लैनेट साइज का स्ट्रक्चर बना रहे हो ना, तो शील्ड लगा दो, चिल मारो ना भाई, क्या लोड ले रहे हो। वही बोला मतलब सब चीज़ <laughs> सिंपल चीज़ छोड़ के सब हुल हुल कर भैया सिंपल करो ना, धर मतलब जो आपका प्लैनेट है उसे शील्ड कर दो। हाँ भैया दूर चला जा रहा है, भैया शील्ड को ऐसा कर दो कि वो हीट ट्रैप करे, अरे सन नज़दीक आ रहा है हीट रिजेक्ट करे, क्या लोड ले रहे भैया हम ना दूसरे प्लैनेट में कर रहे थे। वो मेरे को बहुत स्टूपिड लगा, इसलिए भाई बहुत स्टूपिड लगा that was stupid. अब बात करते हैं उसमें दूसरा जो ह्यूमन स्टूपिडिटी का था, वो Staircase Project. आप लोग देखोगे तो उसमें यह है कि उनको था कि प्रोब भेजना है एलियन के पास, ठीक है, ताकि उसको समझ लीजिए कुछ करना है, ठीक है, प्रोब भेजना है, ठीक है, बल्ले बल्ले इनको चाहिए वन परसेंट लाइट स्पीड, और सब कोई ऐसा एक्टिंग कर रहा है कि हम लोग ना नाइनटीन फिफ्टी से कभी आगे बढ़े नहीं है कि भैया one percent is impossible. I am like भाई प्रोजेक्ट ओरायन न्यूक्लियर प्रोपल्शन जो बनाया गया था वो रियल है, समझ रहे हो, वो रियल है, ये रियल उसकी टेस्टिंग की गई है नाइनटीन फिफ्टीज़ में, और इसको फिफ्टीज़ टू सिक्सटी में डेवलप किया गया था और पूरी तरह से फीजिबल था, यानी फिजिसिस्ट इंजीनियर सब लोग बैठ के इसे बनाए हैं, इस पर खर्चा हुआ है डार्पा का। तो ये किया, तो उसे स्टॉप क्यों किए? वो 1963 में न्यूक्लियर टेस्ट बैन ट्रीटी जब साइन किया गया था तब उसे रोका गया कि न्यूक्लियर आप टेस्टिंग आप बंद करो, तो इसीलिए इसका नेक्स्ट स्टेप नहीं बनाई। इसका ये सी फोर के साथ टेस्टिंग कर रहे थे कि बूम बूम करके आगे जा सकते हैं, और इसमें था कि वो ऑलमोस्ट न्यूक्लियर सबमरीन के साइज का क्राफ्ट को मार्स ले जा सकते थे और बहुत हाई स्पीड जा सकते थे। मतलब ये आ, इनका अर्ली कैलकुलेशंस पॉइंट फाइव परसेंट ये Five percent of light speed से लेकर टेन परसेंट लाइट स्पीड तक पॉसिबल था। ये नाइनटीन सिक्सटीज़ की बात हो रही है। सारा रिसर्च था, रिसर्च ऐसा नहीं कि बस हुलुलु नहीं, एक्चुअल रिसर्च एक्चुअल बजट लेके किया जा रहा था। वो टेस्ट बैंड ट्रीटी नहीं होता तो, तो ये एक्चुअली सही में बनाने पे पहुंच गए होते। तो वही बोला कि टेन परसेंट लाइट स्पीड पॉसिबल है आज के टाइम में। और ये लोग सब लोग ऐसे कर रहे थे ना, मतलब एक्टिंग ऐसे, one percent is beyond us, it's like sir nineteen sixty में है, we have the technology and it's like nukes he use कर रहे थे। इसीलिए मुझे गुस्सा लगा कि देखिए अगर कोई बोलता है ना बिना न्यूक्स के करना बहुत मुश्किल है, लेकिन न्यूक्स के साथ करना सर सिक्सटीज़ में कर चुके थे। तो वही है कि लाइट स्पीड का और हायर टेन परसेंट भी पॉसिबल होना चाहिए। और इसीलिए हमको सोफॉन वाला भी उतना इंटरेस्टिंग लगा सर, आप तो मतलब आपकी फ्लीट वन परसेंट है और हमारा मैथमेटिकल प्रोजेक्शंस और हमारे जो एक्चुअल टूल्स हैं वो कह रहे हैं कि भैया फाइव टू टेन परसेंट तो हम लोग अभी पुश कर सकते हैं। मतलब अगर इंसानियत लग जाए कि हमें जाना है फाइव परसेंट लाइट स्पीड पे, पहुंच जाएंगे। तो उसीलिए मेरे को वही बहुत बहुत अच्छी लगा। और ये शिप का डिज़ाइन महा स्टूपिड था, ये लिटरली बोल रहा है, इसलिए कहीं कहीं लगा कि ऑथर सोच पहले लिया, बाद में उसे science जबरदस्ती का फिट किया, ये नहीं कि अच्छा हम जाना चाहते कैसे ले जाएंगे, क्योंकि इसमें था कि सेल जो है, सेल में छोटा सा छेद है, उसमें से न्यूक जाएगा और फूटेगा और सेल जो है पूरा एनर्जी कैप्चर करेगा और उसे पुल करेगा, ठीक है, बल्ले बल्ले। आ, उसका मतलब समझ रहे हो कि सेल है, आपका पेलोड है, यहाँ पे आप न्यूक फोड़ रहे हो, यानी कि दोनों को आप रेडिएशन से भूंज रहे हो, और ये इसमें बायोलॉजिकल मटेरियल था, तो रेडिएशन से कैसे बचाओगे आप इसको? और न्यूक से न्यूट्रॉन रेडिएशन भी निकलता है, उसे रोक पाना लगभग नामुमकिन है। तो इसमें इसीलिए इसके पीछे लगाया गया था ताकि एक ही जगह शील्डिंग करो ताकि मैनेज किया जा सके। <laughs> और इसमें तो ये मतलब वो ये कर सकते थे, क्या बोलते हैं, एम कर सकते हैं शिप कहाँ जा रहा है, गाइडेंस था, मैनूवर था। इसमें तो मैनूवर भी नहीं कर सकते क्योंकि बूम्स जो थे वो आप पहले से लगा के रखे हुए, सेल को एकदम परफेक्टली जाना है, अगर मिस किया तो मिस हो गया, जो कि मिस हो गया, यहाँ पे जो डिविएशन है, रेड लाइन है, वो मिस कर गया, खत्म, बाकी सारे न्यूक्स फंसे रह गए। It's like sir we had better design, इसलिए मेरे को ये बहुत बहुत हंसी लगा। It's like भाई क्या दिखा रहे हो, एंड I get it, ठीक है, मान लो चाइनीज वाले ने लिख दिया, ठीक है, आप इसे रिवर्क कर देते, कुछ भी कर सकते थे। मान लीजिए इसमें एक ओरायन वाला सिस्टम पे करते और एक गलत जगह फट गया, ठीक है, उसमें भी डेटोनेशन बहुत प्रिसाइसली टाइम करना था, एक मिस फायर कर गया, गलत जगह पे फायर हो गया, ठीक है, वो टिल्ट कर दिया, आपका गलत डायरेक्शन पे डाल दिया, बचा सकते हैं। ये वही वही मुझे बहुत ज़्यादा सही लगा कि it's like भाई Staircross project is like bro cheap bro, low effort bro, that almost felt low effort bro, effort डालते यार, come on, that felt very low effort. और यहाँ पे कितना स्पीड हो गया था, seventy nine, seventy nine point seven kilometre per second, ठीक ठाक स्पीड है। ओरायन उससे ज़्यादा तेज चला जाता है, बट वही है। <laughs> और उसमें भी न्यूक्स पे भी लिमिट है, इनको थ्री थाउजेंड न्यूक्स चाहिए था, बोलता सिर्फ थ्री हंड्रेड न्यूक्स मिलता है, वो Story के लिए किया गया। बट I am like aliens आ रहे हैं, न्यूक्स की कमी नहीं होने वाली धरती को। धरती बोले भैया, रशिया बोले अरे भैया ये तो लो हम पॉकेट से दे दे रहे हैं, अमेरिका बोले अरे भैया तुम रुको ना छः मिनट, हमारा प्रोडक्शन वापस चालू कर रहे हैं, चालीस हज़ार बनाए थे अपना पीक में, टेंशन नहीं लेना है। उसीलिए वो मुझे हंसी लगा कि थोड़ा वही है। ये दो चीज़ मेरे को थोड़ा सा मतलब थोड़ा Story से पुल आउट कर लिया।
तो यही था मेरा प्रेजेंटेशन Three Body Problem शो के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने मिला, कुछ समझ में आया। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दोस्तों शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कमेंट डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चला कितना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने फिर दिखा जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।